Hello Investographers, welcome to the part two of BLS International analysis, जिसमें हम लोग बीएलएस इंटरनेशनल के चार्ट को और उसके बिजनेस को एनालाइज कर रहे हैं। चार्ट को एनालाइज हमने पार्ट वन में किया, अब पार्ट टू के अंदर हम लोग थोड़ा सा इसके बिजनेस के, इसके फाइनेंशियल्स के ऊपर ओवरव्यू देखेंगे कि कंपनी किस तरीके से बिजनेस कर रही है, किस तरीके से रिटर्न्स और रिजल्ट्स उसको अपने बिजनेस में मिल रहे हैं, और क्या ये फाइनेंशियली अगर हम देखें, फंडामेंटली अगर हम देखें तो एक स्ट्रॉन्ग और स्टेबल बिजनेस है या नहीं। तो अगर हम ओवरऑल एक बार सबसे पहले ये देखें कि बिजनेस आखिर करती क्या है बीएलएस इंटरनेशनल, तो बीएलएस इंटरनेशनल का एक बेसिकली ग्लोबल वीजा आउटसोर्सिंग का बिजनेस है, जिसके अंदर ये अलग-अलग एम्बेसी से, अलग-अलग कंट्रीज से कॉन्ट्रैक्ट्स लेते हैं, जिसमें ये उनके वीजा एप्लीकेशंस को और वीजा के प्रोसेसिंग को मैनेज करते हैं, बेसिकली आउटसोर्स करते हैं उन सर्विसेज को, ताकि बहुत अच्छे से ये उन चीज़ों को मैनेज कर पाएँ at a effective and at a best cost rate for the countries और उनकी एम्बेसीज के लिए। तो ये ओवरऑल उनका एक बेसिक बिजनेस का मॉडल है कि वो करते क्या हैं। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो ये इस डोमेन के अंदर टॉप थ्री प्लेयर्स के अंदर आते हैं और काफ़ी सारे कंट्रीज, काफ़ी सारे कॉन्टिनेंट्स की मेजर कंट्रीज के बिजनेसेस को ये हैंडल करते हैं। इनके साथ अगर हम देखें तो provides citizen service to state and provincial governments like across Asia, Africa, Europe, South America, North America and Middle East. तो मेजर मेजर काफ़ी जगहों पे इनके कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, इनके पास काफ़ी सर्विसेज ये प्रोवाइड करते हैं। ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा इनके एम्प्लॉयज़ हैं, फिफ्टी थाउजेंड ग्लोबल सेंटर्स ये ग्लोबली हैंडल करते हैं, एटी थ्री मिलियन एप्लीकेशन इन्होंने अभी तक हैंडल करी है। तो ये एक ओवरव्यू हो गया जो कंपनी की वेबसाइट ने, वेबसाइट पे कंपनी ने खुद से अपने लिए प्रोवाइड किया है। अब अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा जाके इसके डिटेल में देखें कि बिजनेस इसका कहाँ से आता है, कितना कितना आता है और किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है, तो अगर इसके रेवेन्यू मिक्सचर को अगर हम देखें तो प्रोडक्ट वाइज अगर हम देखें तो वीजा एप्लीकेशन से 81.9% रेवेन्यू इनका निकल करके आता है और कुछ एक्स्ट्रा डिजिटल सर्विसेज जो ये प्रोवाइड करते हैं वहां से लगभग 18% का रेवेन्यू इनका निकल के आता है। लोकेशन वाइज ब्रेकअप अगर हम देखें कि किस तरीके से अलग-अलग लोकेशन से इनका बिजनेस निकल के आ रहा है, तो मिडल ईस्ट इनका क्लियर कट यहाँ पे मेजॉरिटी प्लेयर है, 45% से ज़्यादा मिडल ईस्ट से इनका आता है, लगभग 26% नॉर्थ अमेरिका से आता है, इंडिया से 15.5%। इसके अलावा अगर हम देखें तो एशिया पैसिफिक एक्स इंडिया, यानी एशिया पैसिफिक अगर हम देखें एक्सक्लूडिंग इंडिया और मिडल ईस्ट, वहां से इनका 6.9 यानी लगभग 7% का बिजनेस निकल के आता है और यूरोप से 5.5% का। अब यहाँ पे एक चीज हमें देखनी है कि क्लियरली जो मेजर हाई ट्रैफिक एरियाज हैं, मेजर, अ, जो एरियाज हैं, वहां पे ये अच्छी पकड़ अपनी बना के बैठी है, जैसे मिडल ईस्ट और दूसरा नॉर्थ अमेरिका जहां पे यूएसए और कनाडा की सर्विसेज को ये हैंडल करते हैं। अब यहाँ पे अगर प्रॉफिट का ब्रेकअप अगर हम देखें तो मिडल ईस्ट से सबसे ज्यादा प्रॉफिट इनका निकल कर के आ रहा है 87.5% का, वहीं पे नॉर्थ अमेरिका से लगभग 5% का, यूरोप से लगभग 3.4% का, इंडिया से 1.8% का, एशिया पैसिफिक से 1.6% का और उसके अलावा जो दूसरे हैं साउथ अफ्रीका वगैरह वहां से 0.7% का।
एसेट वाइज ब्रेकअप अगर हम इनका देखें तो मिडल ईस्ट से 64 परसेंट एसेट्स ये वहाँ पे रखते हैं, इंडिया के अंदर 25 परसेंट है, यूरोप के अंदर 5.5 परसेंट है, एशिया पैसिफिक के अंदर 3.4 परसेंट एसेट्स इनके हैं। अब अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा इनके और डिटेल्स के अंदर जाके देखते हैं कि इनके फाइनेंशियल्स किस तरीके से हैंडल हो रहे हैं, फाइनेंशियल्स में हमें किस तरीके के नंबर्स निकलते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, तो फाइनेंशियल्स में अगर हम थोड़ा सा यहाँ पे चलें और इनके overall profit and loss statements की तरफ अगर हम चल के देखें तो आप देख सकते हो consolidated profit and loss statements पे अगर हम चलें तो जहां पे मार्च 2014 में ये 386 और 450 करोड़ 2015 में 500 करोड़ 2016 में कर रहे थे, वहां से इंक्रीज करते करते इन्होंने पिछले 12 महीने के अंदर अपने बिजनेस को 1500 करोड़ तक ये लेकर के आए हैं। कोविड के दौरान ज़रूर इनको एक हिट हुआ था बिजनेस के अंदर, जो कि ऑब्वियसली आपको पता है जब ट्रैवलिंग नहीं हो रही, वीज़ा एप्लीकेशंस नहीं फाइल हो रही, तो वहाँ पे एक हिट इनको आया था। बट उसके बाद आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से उभर करके उसके काफ़ी आगे ये निकल के आ चुके हैं। नेट प्रॉफिट में अगर आप देखो तो कंपनी नेट प्रॉफिट भी जनरेट कर रही है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ सेल्स आ रही है और आपके लॉसेज यहाँ पर हो रहे हैं। 20 करोड़ नेट प्रॉफिट जनरेट करने से लेकर के ऑलमोस्ट 200 करोड़ नेट प्रॉफिट जनरेट करने तक ये यहाँ पे पहुंच चुके हैं। अब नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा देखें इनके रेशियोज वगैरह की तरफ अगर हम चलें कि क्या रेशियोज कंपनी मेंटेन कर पा रही है, तो क्विक रेशियो लगभग आपको 7.38 देखने को मिल रहा है, जहां पे एक तरफ क्विक रेशियो 2 या 3 के ऊपर होना बहुत बड़ी बात, बहुत अच्छी बात होती है, वहीं पे ये 7 प्लस उसको मेंटेन कर पा रहे हैं। करंट रेशियो भी इनका अच्छा यहाँ पर चल रहा है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो काफ़ी बढ़िया से चल रहा है, यानी लोन्स का कोई इशू है ही नहीं कंपनी के अंदर। डेट टू इक्विटी रेशियो अगर हम देखें तो जीरो है, यानी कंपनी बेसिकली आपकी लोन फ्री है, डेट फ्री है। बहुत बढ़िया चीज़ होती है किसी भी बिजनेस को। सबसे बड़ा इशू तब आता है जब अगर थोड़ा सा भी बिजनेस ऊपर नीचे हो और आपके कर्जे आपको खा जाते हैं, और वो चीज़ यहाँ पे होने के चांसेस मिनिमम यहाँ पर रहेंगे। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की तरफ अगर देखें तो लगातार over the years net net इन्होंने इंक्रीज ही किया है profit margin. Net profit margin अगर आप देखो तो वो भी इसी के साथ हमें रिफ्लेक्ट होता हुआ दिखाई दिया है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अगर आप देखो 20 प्लस का मेंटेन कर रहे हैं। रिटर्न ऑन एसेट्स ये 17 का मेंटेन कर रहे हैं, जो कि अच्छी बात है, काफी बढ़िया बात है इनफैक्ट। और रिटर्न ऑन इक्विटी 19.53% का ये मेंटेन कर पा रहे हैं। अब इसी के साथ एक इंटरेस्टिंग चीज़ है जो मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर भी करना चाह रहा था। जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पर अगर हम इनका पी रेशियो का चार्ट खोल करके एक बार देखते हैं, जस्ट I guess हमको स्क्रीनर की वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। स्क्रीनर पे जाकर के अगर हम इनका पी रेशियो चेकआउट करते हैं बीएलएस इंटरनेशनल का, तो वहाँ पे भी हमें काफ़ी बढ़िया एक चीज़ देखने को मिल रही है जो मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ किसी भी अच्छे स्टॉक के अंदर, ट्रेंडिंग स्टॉक के अंदर देखना। अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसका पी रेशियो नवंबर दिसंबर 2022 के आसपास 50 से 60 के जोन में चल रहा था और इस टाइम पे इसका पी रेशियो लगभग 40 के आसपास चल रहा है।
वहीं पे अगर आप इसका शेयर प्राइस देखोगे तो दिसंबर टाइम पे जो प्राइस पे इसका शेयर प्राइस चल रहा था उसी प्राइस पे ऑलमोस्ट ये पहुंच चुका है। यानी बेसिकली अगर हम देखें तो प्राइस इसका कुछ खास ऊपर या नीचे नहीं गया। नेट नेट अगर हम यहाँ से यहाँ तक देखें तो प्राइस इसका कांस्टेंट ही रहा है। वहीं पर अगर आप पी रेशियो इसका देख रहे हो तो वो इसका डाउन गया है। तो पी रेशियो दो चीजों से बनता है, प्राइस और अर्निंग से। आपका प्राइस डिवाइडेड बाय अर्निंग्स। अगर आपका प्राइस कांस्टेंट है बट पी रेशियो गिर रहा है, इसका डेफिनेट मतलब होता है कि आपकी अर्निंग्स काफी अच्छे से इंक्रीज हो रही है। यानी जहां पर सेम प्राइस पर छह महीने पहले ये स्टॉक आपका 50 से 60 वैल्यूएशन पे चल रहा था, वहीं पर सेम प्राइस पे ही छह महीने बाद ये 40 के पी रेशियो पर चल रहा है। तो लोगों को लगता है कि प्राइस जनरली सेम है, प्राइस, प्राइस लोगों को लग रहा है कि दो सौ रुपये पे चल रहा था, 200 पे अभी भी चल रहा है, it's a same price, but that's not the case. Price हमेशा रिलेटिव होता है, इट्स बेस्ड ऑन वैल्यूएशन। तो अगर देखा जाए तो अगर सेम प्राइस पे ही अभी चल रहा है but it is under valued compare to this price, compare to this price. Under valued और ओवर वैल्यूड हमेशा एक पर्सपेक्टिव के, एक नजरिए के ऊपर होता है। कोई भी चीज़ अंडर वैल्यूड भी हो सकती है, ओवर वैल्यूड भी हो सकती है समय के साथ। बट अगर हम इस प्राइस से कंपेयर करें तो ये प्राइस अंडर वैल्यूड है, क्योंकि यहाँ पे इसकी अर्निंग्स इंक्रीज हो चुकी है, पी रेशियो डिक्रीज हो चुका है। तो ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल चीज़ होती है जब आपको अप ट्रेंडिंग स्टॉक्स में अगर आपका स्टॉक अप ट्रेंडिंग चल रहा है और आपको ये देखने को मिले कि आपका पी रेशियो या तो कांस्टेंट चल रहा है या फिर डिक्रीज हो रहा है, तो एक तरफ तो आपका स्टॉक भाग रहा है बट एक तरफ उसका वैल्यूएशन या तो इंक्रीज नहीं हुआ है या फिर वैल्यूएशन इनफैक्ट डिक्रीज हो। ये बहुत ही अच्छी चीज हो सकती है एक लंबी सस्टेनेबल रैली को कंटिन्यू करने के लिए। अब इसके जो प्राइस के लेवल्स हैं वो कल के वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि भले ही चार्ट अभी अच्छा लग रहा है बट अभी ये परफेक्टली रेडी नहीं है, अभी इसने ब्रेकआउट नहीं दिया है। अगर ये आने वाले समय में ब्रेकआउट देता है 205 से 210 के जोन का, तब इसका चार्ट बढ़िया होगा, तब हम इसके अंदर एंट्री के लिए कंसिडर कर सकते हैं। और उस टाइम पे अगर आप कहोगे तो हम एक अपडेट एनालिसिस का वीडियो भी बना देंगे। तो इसी के लिए भी आपको कमेंट सेक्शन में जरूर डालना है क्या आप चाहते हो इसके ऊपर एक अपडेटेड एनालिसिस वीडियो आए जब फाइनली ये ब्रेकआउट दे दे या जब फाइनली इसका चार्ट पैटर्न बढ़िया बन जाए। आज के लिए इतना ही था, फिर मिलेंगे ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।